आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इंडियन Airforce में ऑफिसर कैसे बने। दोस्तों, अगर आप इंडियन Airforce में जाना चाहते हो या फिर आप इस बारे में जानना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। आपको इस वीडियो में बहुत कुछ जानने को मिलेगा, इसलिए मेरे भाई मेरे दोस्त आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आयुष, आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल ayush Arena पे स्वागत है। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप भारतीय सेना का हिस्सा बन के देश की सेवा करना चाहते हैं तो आप इंडियन Airforce को ज्वाइन कर सकते हैं। आपके करियर के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। जैसा कि आप सभी को तो पता ही कि भारतीय सेना के तीन अंग हैं, एक भारतीय थल सेना यानी कि इंडियन आर्मी, एक भारतीय वायु सेना यानी कि इंडियन Airforce और भारतीय नौसेना यानी कि इंडियन Navy. इंडियन Navy के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन Airforce के बारे में। इंडियन Airforce ज्वाइन करने के आपके पास तीन तरीके हैं, या तो आप एनडीए के थ्रू जा सकते हो, या आप सीडीएस के थ्रू जा सकते हो, या फिर AFCAT के थ्रू। एनडीए के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे AFCAT के थ्रू कि AFCAT के थ्रू आप कैसे इंडियन Airforce को ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में बेसिकली AFCAT के बारे में आपको सारी डिटेल बताएंगे। AFCAT क्या है, AFCAT में कितने ब्रांचेस होते हैं, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, एग्जाम फॉर्म कब आता है, एग्जाम कब होता है, कितनी फीस लगती है, अगर आप AFCAT के थ्रू Airforce ज्वाइन कर लेते हो तो आपकी सैलरी क्या होगी, मतलब कि सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों मैं फिर से कहता हूँ, आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। सबसे पहले जान लेते हैं AFCAT क्या है, what is AFCAT। तो दोस्तों AFCAT का फुल फॉर्म होता है air force common admission test. AFCAT एक ऐसा एग्जाम होता है जिसके थ्रू आप इसे क्वालिफाई करके इंडियन Airforce में ऑफिसर बन सकते हो। दोस्तों जो AFCAT का एग्जाम होता है ये साल में दो बार कराया जाता है, एक बार अगस्त के महीने में, एक बार फरवरी के महीने में। अगर आपको अगस्त के महीने में एग्जाम देना है तो जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म है वो जून के महीने में आ जाता है, और अगर आपको फरवरी में एग्जाम देना है तो जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म होता है वो दिसंबर के महीने में ही आ जाता है। अगर आप AFCAT के लिए अप्लाई करते हो तो आपको 250 रुपये इसकी जो एग्जाम फीस होती है यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस होती है वो आपको देने पड़ेंगे। अब हम बात कर लेते हैं AFCAT के ब्रांचेस के बारे में, क्योंकि जो इसके एलिजिबिलिटी है वो इसके ब्रांचेस के ऊपर डिपेंड करती है। तो दोस्तों देखो, AFCAT में बेसिकली तीन ब्रांच होते हैं, एक होता है फ्लाइंग ब्रांच, एक होता है ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच, एक होता है टेक्निकल ब्रांच। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि AFCAT के लिए क्या एलिजिबिलिटी है। तो दोस्तों AFCAT के थ्रू अगर आप Airforce में जाना चाहते हो तो ये ज़रूरी है कि आप इंडियन होने चाहिए और आप अनमैरिड होने चाहिए। उसके साथ साथ आपके 12th class में फिजिक्स एंड मैथ्स होने ही चाहिए। और एक और बात, अगर आप AFCAT के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपका कम से कम ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, फिर अगर आप ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। अब जानते हैं ब्रांचेज वाइज। अगर आप फ्लाइंग ब्रांच के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपका ग्रेजुएशन में मैथ्स और फिजिक्स होना चाहिए, वो भी कम से कम 60% के साथ।
अगर आप ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपका ग्रेजुएशन में 60% होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट्स के साथ। अगर आप टेक्निकल ब्रांच में जाना चाहते हो तो आपका बीटेक कंप्लीट होना चाहिए, फिर आप लास्ट ईयर में होने चाहिए, यानी कि आपको बीई या फिर बीटेक आपको कंप्लीट करना होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप AFCAT के थ्रू इंडियन Airforce को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, एज कितनी होनी चाहिए, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप AFCAT के थ्रू फ्लाइंग ब्रांच में जाना चाहते हो तो जो आपकी एज होनी चाहिए वो 20 से 24 साल होनी चाहिए मेल एंड फीमेल दोनों के लिए। अगर आप AFCAT के थ्रू ग्राउंड ड्यूटी और फिर टेक्निकल ब्रांच में जाना चाहते हो तो जो आपकी एज होनी चाहिए वो 20 से लेकर 26 साल के बीच होनी चाहिए। अगर हम हाइट की बात करें तो फ्लाइंग ब्रांच के लिए जो हाइट होनी चाहिए वो 162.5 सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी कि 162.5 सेंटीमीटर होने चाहिए मेल एंड फीमेल दोनों के लिए। अगर आप ग्राउंड ड्यूटी और फिर टेक्निकल ब्रांच में जाना चाहते हैं तो जो मेल के लिए हाइट होनी चाहिए वो आपकी हाइट है 157.5 सेंटीमीटर, यानी कि 157.5 सेंटीमीटर, और फीमेल के लिए जो हाइट है वो आपको 152 सेंटीमीटर करीब है। देखो, अगर फ्लाइंग ब्रांच के लिए जाओगे ना तो मेल एंड फीमेल दोनों की हाइट 162.5 सेंटीमीटर होनी चाहिए। लेकिन अगर आप फ्लाइंग ब्रांच के अलावा और दोनों ब्रांच भी चाहते हो तो जो मेल की हाइट हो 157.5 सेंटीमीटर और जो फीमेल की हाइट होगी वो 152 सेंटीमीटर होगी। अब बात कर लेते हैं AFCAT के एग्जाम के बारे में। मैंने तो आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में बता दिया है कि इसका एग्जाम साल में 2 बार होता है, एक बार अगस्त के महीने में होता है, एक बार फरवरी के महीने में होता है। तो चलो जान लेते हैं इसके क्वेश्चन पैटर्न के बारे में कि कितने क्वेश्चन आते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, कितनी टाइमिंग होती है। अगर हम AFCAT के एग्जाम पेपर की बात करें तो इसमें आपको 100 क्वेश्चंस होते हैं, आपको 2 घंटे का समय मिलता है। अगर आप एक क्वेश्चन का सही आंसर दोगे तो आपको 3 मार्क्स मिलेगा और अगर आप क्वेश्चन का गलत आंसर दोगे तो आपके -1 मार्किंग भी होती है। इसलिए दोस्तों जिस क्वेश्चन में आपको कंफर्म है उसी में आपको उसका आंसर देना चाहिए। बहुत ज़्यादा अगर आप गेस करोगे, तुक्का लगाओगे तो आपकी रैंकिंग ओवरऑल बहुत कम हो सकती है। अब एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप टेक्निकल ब्रांच में जाना चाहते हो AFCAT के थ्रू तो इसमें आपको एक और एग्जाम देना पड़ेगा। पहला एग्जाम तो देना ही पड़ेगा जिसमें 100 क्वेश्चन है, लेकिन टेक्निकल ब्रांच के स्टूडेंट के लिए उसके बाद एक EKT यानी कि इंजीनियरिंग नॉलेज टेस्ट, ये भी एक टेस्ट देना पड़ेगा। इसमें बेसिकली आपके 50 क्वेश्चन होते हैं, आपको 45 मिनट का समय मिलता है, इसमें भी आपको -1 मार्किंग होती है। मैं यहाँ पे फिर से क्लियर कर दे रहा हूँ। देखो, अगर आप फ्लाइंग ब्रांच में जाना चाहते हो या फिर ग्राउंड ड्यूटी में जाना चाहते हो तो सिर्फ आपको पहला वाला एग्जाम देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप टेक्निकल ब्रांच में जाना चाहते हो तो पहला वाला तो आपको एग्जाम देना ही पड़ेगा जिसमें 100 क्वेश्चन है। उसके बाद आपको EKT का भी एग्जाम देना पड़ेगा जिसमें आपको 50 क्वेश्चन है। आप ये दोनों एग्जाम अगर क्लियर कर लेते हो, यानी कि ये एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, तो उसके बाद आप जाओगे इंटरव्यू में, SSB interview आपका होगा। अगर आप SSB interview clear कर लेते हो तो उसके बाद आपका मेडिकल वगैरह होगा। अगर सारी चीज़ें बिल्कुल सही रही तो फिर आपका Airforce में सिलेक्शन भी हो जाएगा। AFCAT के एग्जाम का जो सिलेबस है मैं उसे आपको बता देता हूँ। देखो, इसमें आपको इंग्लिश, जनरल अवेयरनेस, न्यूमेरिकल एबिलिटी और उसके साथ रीजनिंग एंड मिलिट्री एप्टीट्यूड आएगा। ये चार पार्ट होते हैं इसके जो सिलेबस होते हैं उसमें, इसलिए दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप AFCAT के थ्रू Airforce में जाना चाहते हो या फिर आप Airforce में जाना चाहते हो तो दोस्तों आपको अपनी इंग्लिश और रीजनिंग वगैरह पे थोड़ा अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि इंग्लिश और अगर आप रीजनिंग पे अपनी कमांड बना लेते हो तो आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा इसमें सिलेक्शन निकालना। एक और इम्पोर्टेंट बात, बहुत सारे स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कि क्या जो एनसीसी और जो मेट्रोलॉजी के थ्रू एंट्री होती है उसके उसमें बहुत ज़्यादा छूट मिलती है। तो देखो भाई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप एनसीसी और मेट्रोलॉजी में से एंट्री लेते हो तो आपको छूट बस इतनी ही मिलेगी कि जो आपका एप्लीकेशन फ़ीस 250 रुपये लगते हैं वो फीस आपको नहीं देनी पड़ेगी। इसके अलावा सारा एग्जाम पैटर्न सेम होगा, सारा प्रोसेस सेम होगा, बस आपको 250 रुपये जो आपकी फ़ीस है एप्लीकेशन अप्लाई करते टाइम बस आपका वो बचेगा। अब हम फाइनली बात कर लेते हैं सैलरी की, कि अगर आप AFCAT के थ्रू सिलेक्ट होके आप ऑफिसर बन जाते हैं तो आपकी सैलरी क्या होगी। सैलरी की बात करें उससे पहले आपसे एक और मुझे बात करनी है कि आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में अपने देश के लिए जय हिंद लिखना तो बनता है, क्योंकि दोस्तों हमारी देश की रक्षा जो करती है हमारी सेनाएं ही करती है, चाहे वो आर्मी हो, चाहे वो Navy हो, चाहे Airforce में, इसलिए उनके लिए तो एक बार जय हिंद लिखना कमेंट बॉक्स में जरूर बनता है। तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखो। उसके अलावा आपको कुछ पूछना है, कुछ कहना है तो वो भी आप कह सकते हैं। अब बारी आती है सैलरी की। अगर आप फ्लाइंग ब्रांच में ऑफिसर बनते हो तो जो आपकी सैलरी होगी वो 82,000 होगी। अगर आप ग्राउंड ड्यूटी ऑफिसर बनते हो जो आपकी सैलरी होगी वो करीब आपके 75,000 रुपीज़ होगी। और अगर आप टेक्निकल ब्रांच में ऑफिसर बनते तो जो आपकी सैलरी होगी वो आपके करीब 70,000 रुपीज़ होगी। ये जो सैलरी है अभी की है, आने वाले टाइम में ये सैलरी और आपकी बढ़ेगी। तो ये कंप्लीट वीडियो थी जिसमें मैंने आपको बताया कि आप Airforce कैसे ज्वाइन कर सकते हैं AFCAT के थ्रू। उसके अलावा आपको कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दे दूंगा जहां से आप जाके पढ़ सकते हो कि किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं AFCAT के एग्जाम में, क्या सारी चीज़ें होती है, आपको और ज़्यादा नॉलेज मिलेगा। और आप अगर उस चीज़ को जान लेते हो कि किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं तो आपके एग्जाम की जो तैयारी है और वो अच्छी हो सकती है। तो जाते जाते एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।